हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम रोशन है और आज की जो रेसिपी है वो सबकी फेवरेट होने वाली है। जी हाँ, आज हम लोग मिल्क केक यानी कि kalakand बनाने वाले हैं, लेकिन इससे दानेदार रेसिपी आज तक आपने नहीं देखी होगी। बस आप लोगों से निवेदन है कि प्लीज़ प्लीज़ वीडियो पूरा देखिएगा और अपना प्यार बनाइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों यारों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं ये kalakand यानी कि मिल्क केक। तो ये तीन लीटर दूध है पतीले में और ये एक बड़ी सी कढ़ाई ली है मैंने। अब हमें इस तीन लीटर का मतलब एक लीटर दूध ट्रांसफ़र कर देना है। मतलब हमें एक लीटर दूध इस कढ़ाई में ले लेना है और दो लीटर दूध इस पतीले में रखना है। अब हम कढ़ाई और पतीले को गैस पे रख देते हैं और गैस ऑन कर देते हैं। गैस ऑन करने के बाद आपको इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। जो पतीले में दूध है उसे हमें बॉईल लाना है, मतलब कि एक बॉईल इसमें आना चाहिए। और जो कढ़ाई में दूध है उसे हमें अच्छी तरह से बॉईल करना है क्योंकि हमें इसकी रबड़ी जैसी बनानी है। सिंपल है, तो इसे कंटिन्यू चलाते हुए रहना है आपको। ये देखिए इसमें अच्छा बॉईल आने लगा। इस दूध को पकाने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, तो जब तक ये पक रहा है तब तक हमारे पतीला पतीले में जो हमने बॉईल करने के लिए आ, आ, दूध लिया था वहाँ चलते हैं। तो इसमें भी अच्छा खासा बॉईल आने लगा है। इसमें एक बॉईल आ जाना चाहिए, हमें इतना ही इसे बॉईल करना है। अब ये देखिए बॉईल आ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि एक कटोरी लेंगे, कटोरी में आपको डाल देना है विनीगर। लगभग चार बड़े चम्मच आपको इसमें विनीगर डाल देना है और लगभग हंड्रेड एम एल पानी ऐड कर देना है। अब हम इस जो हमने पानी और विनेगर का घोल तैयार किया है, अब गैस आपको कर देनी है बंद। अब ये जो पानी है हम इसमें ऐड करेंगे, सारा पानी ऐड कर देना है और आपको धीरे हल्के हाथ से चलाना है। अगर ये दूध नहीं मतलब छेना नहीं छोड़ता है तो थोड़ा विनेगर और पानी और डाल सकते हैं। तो पूरा छेना निकल चुका है। इसे हम एक जो कॉटन का कपड़ा होता है उसके ऊपर ये सारा जो छेना है वो हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब ये देखिए बहुत गर्म है, तो इसकी जो स्मेल है, विनीगर की जो स्मेल है वो ख़त्म करने के लिए और इसे थोड़ा सा ठंडा करने के लिए हम इसमें ठंडा पानी ऐड करेंगे और धीरे धीरे इसे ऐसे मिलाते जाइएगा ताकि इसमें की जो विनीगर की स्मेल है वो निकल जाए। बस यही इसका मतलब पानी अच्छी तरह से इसको धो लेना है। अब इसका हमें पानी निचोड़ना है, एक एक बूंद आपको पानी इसका निचोड़ लेना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका। छेना निकल चुका है और अब हम इसे एक थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे कोई ज़्यादा मथना वगैरह नहीं है, बस थोड़ा सा अच्छी तरह से इसके हल्के हाथ से इसे मैश कर लेना है, बस इसे कोई ज़्यादा मथने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए अच्छा तरह से ये डो जैसा तैयार हो चुका है और हमारे दूध की तरफ हम आ चुके हैं जो हमने कढ़ाई में रखा था और ये ऑलमोस्ट 300 सौ एम एल दूध बच चुका है। मतलब जैसे रबड़ी होती है ना, वैसी थिकनेस इसकी हो चुकी है। याद रखिएगा ये थिकनेस बहुत इंपॉर्टेंट है। एक लीटर दूध को आपको 300 सौ एम एल करना है, देखिए है ना, ऐसी थिकनेस हो जानी चाहिए। उसके बाद ही आप इसमें ये जो छेना है हमने जो निकाला है वो ऐड कीजिएगा। जितना गाढ़ा आपका दूध हो जाएगा उतना ये छेना डालने के बाद, दूध फटने के चांस कम हो जाएंगे, ठीक है। इसमें मैंने 100 ग्राम चीनी डाल दी है, ये इनफ है, इतने मतलब इतनी क्वांटिटी के लिए 100 ग्राम चीनी इनफ है। अगर ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर लीजिएगा। अब कंटिन्यू इसे चलाते हुए रहना है जब तक ये थोड़ा थिक ना हो जाए। और ये देखिए काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। मैं आपको इसकी थिकनेस बता देता हूँ। ये देखिए ऐसी थिकनेस होनी चाहिए, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये ज़्यादा ढीली रहेगी तो मतलब अच्छी नहीं लगेगी, ज़्यादा टाइट हो जाएगी तो सख्त हो जाएगा आपका kalakand. तो ये सब थिकनेस वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक ट्रे में मैंने घी ब्रश कर लिया है और हम सारा जो मिक्सचर है kalakand का वो इसके ऊपर ट्रांसफ़र कर लेंगे। काफ़ी दानेदार बनी है। अब इसे सेट होने के लिए लगभग 3 से 4 घंटे आपको छोड़ने ही होंगे, वेट इंतज़ार करना ही होगा, मैं भी कर रहा हूँ। तो हो चुके हैं, इसके ऊपर मैंने ये चोचलेबाजी है, एक्चुअली ये थोड़ा दिखाना पड़ता है वरना व्यूज़ आते नहीं हैं, आप लोग देखते ही नहीं हैं। सिंपल मतलब सिंपल रहना बहुत मुश्किल हो चुका है। तो ये मैंने थोड़ा सा चांदी वर्क इसके ऊपर डाल दिया है। सिंपल चीज़ें कोई नहीं देखता, सच बात तो यही है। तो अब इसको आपको कट्स लगा देना है। वैसे कट्स लगाने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ही आप निकाल के खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर भी मैंने कट्स इसमें लगा दिए हैं। लीजिए दानेदार और सॉफ्ट kalakand बन के तैयार है। उम्मीद करता हूँ रेसिपी अच्छी लगी है। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for watching, thank you so much, bye bye.